हमारे यूपी यानी कि Uttar Pradesh में एक ऐसा मंदिर है जो कि पीसा की झुकी हुई मीनार से भी ज्यादा झुका हुआ है, लेकिन फिर भी हम लोग गुणगान गाएंगे तो पीसा के, जो कि इटली में। बाहर के गुणगान गाना बंद करिए और भारत के इस मंदिर के बारे में जानिए। दरअसल ये मंदिर है Varanasi में स्थित रत्नेश्वर मंदिर, जिसे काशी करवट के नाम से भी जाना जाता है, और ये पीसा से भी पांच डिग्री ज्यादा झुका हुआ है। ऐसी मान्यता भी है कि इस मंदिर को आज से 500 साल पहले राजा मानू सिंह के नौकर ने अपनी मां रत्नाबाई के लिए बनवाया था, जो कि बिल्कुल जमीन पर सीधा था, लेकिन जिस घाट में इस मंदिर को बनाया गया था वो अचानक कोलैप्स कर गया, जिसकी वजह से यह मंदिर नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में झुक गया। अगर इसकी हाइट को झुकी हुई पीसा की मीनार से कंपेयर किया जाए तो यह मंदिर टावर ऑफ पीसा से 13 मीटर ऊंचा है, जो साल के आधे से ज्यादा महीने आपको झुके होने की वजह से पानी में डूबा नजर आएगा। वैसे गाइस, क्या आपको इसके पहले तक इस मंदिर के बारे में पता था? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा। बाय now पे लेटर, यानी कि अभी खरीद लो और पैसे बाद में देते रहना, ये कॉन्सेप्ट तो आपने सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी ये सुना है कि Marry now पे लेटर, यानी कि अभी शादी कर लो लेकिन बाद में आराम से पैसे देते रहना। दरअसल भारत में हर साल 25 लाख शादियां की जाती हैं, जिसमें से कुछ शादियां बड़े-बड़े होटलों में होती हैं। और इस अपॉर्चुनिटी को देखते हुए फिनटेक कंपनी संकश ने दिल्ली के रेडिसन होटल के साथ एक समझौता किया है, जिसके मुताबिक जो भी कपल रेडिसन होटल में शादी करेंगे उनकी शादी के लिए रेडिसन होटल और संकश कंपनी 25 लाख रुपए तक का लोन देगी, जिसे बाद में 6 महीने के लिए 0% इंटरेस्ट रेट के हिसाब से या फिर 12 महीने के लिए 1% इंटरेस्ट रेट के हिसाब से रीपे करना होगा। गाइस, हर साल होने वाली शादियों में से 1% शादियां भी Marry now पे लेटर के प्लान से हुई तो एक साल में ये होटल और कंपनी दोनों करोड़ों रुपए छापेंगी। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। मिलता है अगली वीडियो में। गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया था? आइजैक NEWTON ने। आप लोग यहां पर गलत हैं, तो चलिए सही उत्तर को जानते हैं। दरअसल NEWTON से भी हजार साल पहले इंडियन एस्ट्रोनॉमर वराहमिहिर ने ग्रेविटी का आइडिया खोज निकाला था। उन्होंने कहा था कि पृथ्वी के वातावरण में ऐसी शक्ति है जो चीजों को पृथ्वी की तरफ आकर्षित करती है, लेकिन उन्होंने इस शक्ति का नाम नहीं दिया था। वराहमिहिर के बाद इंडियन एस्ट्रोलॉजर ब्रह्मगुप्त ने भी इस बारे में कहा था, जैसे पानी का काम है बहना, अग्नि का काम है भस्म करना, वैसे ही पृथ्वी का काम है चीजों को अपनी तरफ आकर्षित करना, और उन्होंने इस आकर्षण को गुरुत्वाकर्षण नाम दिया था। इसके बाद 11वीं शताब्दी में महान एस्ट्रोलॉजर भास्कराचार्य ने ब्रह्मगुप्त की स्टडी को ही अपनी किताब सूर्य सिद्धांत में इसी गुरुत्वाकर्षण शक्ति के बारे में एक्सप्लेन करते हुए लिखा था। मजे की बात यह है कि भास्कराचार्य के 500 साल बाद आइजैक NEWTON पैदा हुए थे। गाइस, हमारी भारतीय संस्कृति ने दुनिया को कई साइंटिफिक खोजें दी हैं, लेकिन उसका सही तरीके से इस्तेमाल दूसरे देशों के लोगों ने किया और इन सारी रिसर्च का क्रेडिट वो खुद ले गए और हमारे महान ऋषि मुनियों को गुमनामी में छोड़ दिया। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा।